सथ श्रियाकाल, यूट्यूब चैनल पंजाबी स्कूल विच्टोहाड़ा बहुत-बहुत स्वागत है आज जैसे CBSE वलो छापी होई दस्वी जमादी पाठ पुस्तक साहितिक किरना पाक दूजा विचो एक कविता करांगे इस कविता दा सिरलेख है गुरु उपदेश अटे इस्दे कविहान पवन हर्चनदपुरी जी किताब महा काव जनमे खालसा इतिहास त्यव्लखन दस्तावेज वीचो लही गई है इस कविता विच सिक साजना उपरंद खाल से नू उस दे फर्जां बारे सुचेत रहन दी नसियत कीती गई है ते बराबरी, पगती, किर्थ अथे तरम दे सूलां उते डट के पहरा देन दा संदेश दिता गया है अपना सब्तों पहला इस कविता नू पढ़ांगे ते नालनल में तोहानू इसते अर्थवी दस दी जावांगे उसतों बाद आपना इस कविता दा अभ्यास हल करांगे गुरू पदेश कविता नू शुरू कार दे हां दसे गुरूहां सिख्की दी जोत बाली रोषन शमा ए रहूगी जग अंदर तक अभी लेख रहा है कि दस गुरूहां उननने सिख्की दी जोत नू बाल्ले ते ए शमा ए रोषनी सारे संसारं अंदर हमेशा रोशन रहेगी जग दी रहेगी नूरी बालू चिराग ए सोच अंदर सूरज वांग लिश्काएगी मान अंदर नूरी मतलब परकाशवान बहुत ज़ाधा परकाश होवे बालू मतलब बालना जलोना चिराग रोश्नी देनवली कोई चीज दिमें दीवा हो गया कोई लैंप हो गया जड़ी एहे सिखी है एहे लोकां दी सोच अंदर बालेगी चिराग केड़े चंग्याईदे सूरज वांग लिश्काएगी मान मंदर इस सूरज वांगो ना दे माननू रोशन करदेगी लिश्काद अवेगी अगे है रहम केरम ते तरम दी सांच बूड़ी कदे तोड़नी नहीं तुसी मूल सिंगो ता कवी कहा रहे है कि रहम यानि कि दूसरे ते दया करनी करम मतलब हथी काम करना ते तरम इनना दी सांच बहुत बूड़ी है सिर्फ तरमनू ही अगे नी रखना दया ते हथी करम करनू वी अगे रखना है ते इस सांच नू कदे वी तुसी तोड़ना नहीं है साड देवे ए आग कार आपने वी देनी आगनू कदेना तूल सिंगो तक गुरुजी कहने ले जे सांच टुटगी रहम करम ते तरम दी तक जेड़ी आग बल दी है जेड़ी नफरत दी आग बल दी है आपना वी कारसाड दी है इसलिए इस नफरत दी आगनू कदीवी पड़कॉन दी कोशिश नहीं करनी कदीवी इसनू तूल नी देना पड़कॉना नी इसनू वदाणा नी नी ता आपने आप वीचे वितकरा पैदा हो जावेगा गर्मी सोचते पारू ना होन देनी ताहियों रहूगी होश विचे सोच सिंगो ताहिते कभी कहा रहा है गुरु जी वल्लो जिवी संदेश दे रहा है कि गर्मी मतलब गुसा अपनी सोचते करीवी पारू नहीं होन देना ताहीं हो रहुगी होश विचे सोच सिंगो ताहीं तो हड़ी जड़ी सोच है तो हड़ा ताड़ा सोचना ताड़ा दिमाग ओ होश विच रहेगा होश विच रहेगा ओ अपने दिमाग चो गुछे नू गर्मी नू तेजी नू दूर करना पवेगा गर्मी आवे जे सोच नू लून वाली ऐसी गर्मी नू लेव फिर बोच सिंगो ये तो आनू कदी बहुत ज़्याधा जोश, गुसा आवे जेडी कि तारी सोच नू लून मतलब साडन वाली, लूहन देना, साड देना, लूहन वाली होवे ता उसनू बोच लेव उसनू माइय कियर्ट उस विचों दसोंद दस्वन्द अपनी कमाईद दस्वन दस्वन्द आपनी कमाईदां दस मां हिस्वाः काँद के लोडवन्द दे लर् Crowd लेखे लर टे लरी मित्रश कार अगे कहती। द्रवाजे ते आके मंगदा है, टोक मतलब रोटी मंगदा है, तथ उसी उसनु पोजन छकाड़ेना, उसनु रोटी खवा देनी है, उच्चा नीवा ना कोई वी जग अंदर इको नूर इलाही देने सब बन दे, ता गुरु जी ने सनु सारे नू एक ताब नाके रखनी गय कोई उच्चा नी है, कोई नीवा नी है संसार अंदर, सारे इको नूर इलाही, नूर मतलब राबदे नूर इतों, इलाही, दबी, डैवी, सारे उसे प्रमात्मा दे नूर चो पैदा होए ने, बंदे राबदे समझ के प्यार करना ना बोल बोलने किसे नूवी मंदे, सब जुलम दे कदे नहीं, रा पैना, गउं, गा, गरीब, जड़ा बंदे कोल पैसे नहीं है, माड़ा है, ते औरत, इन तिनना दी राखी करो, ते कदी वी जबर जुलम किसे दूसरे ते, जुलम करनवाले रास्ते ते नहीं पैना, ओ रा नहीं अपनोना, लालच विच आतिया वेचनाना, मुहों मंग के कदे ना, दाज लाइना, लालच चा के मतलब पैसे दी खातिर कदी वी ती आनू वेचनानी, कई लोग की पैसे लाए कि अपने कुडियां बेज ओड मुंडिया नाल व्याद इन देने, अब उन्दी उमर तो बहुत वड़े या बुड़े या प गुरू जी ने खाल सेदा, गुरू जी ने खाल सेदा अजेहा रूप शिंगार है, अजेहा रूप बनाया है, जिसने जुलम दा फस्ता, जुलम मतलब किसे थे बुरा करना, किसे थे जुलम करना, फस्ता मतलब उन्दी उलजन, उन्दा बंदन है, उन्नों वड़ देना, नूँ खतम कर देना है तक गुरु जी ने खाल सा जुलम दे खात मेली बनाया है शरम तरम वाला चंगे करम वाला मैं नवा रांग निखा रहा खाल सेदा तक गुरु जी कैंदेने मैं खाल सेदा रांग निखा रहा है जिने ज़े शरम वी है तरम वी है ते चंगे काम वी है ये नवा रूप में खालसे नू दितता है। पंजे बाणियां ते नाल निवाजया मैं, पंजे देखे ककार आज खालसे नूँ, खालसे नूँ पंज बाणियां, गुरु जी ने दितियां ने ते नाल ही पंज ककार, पंज ककार केड़े केड़े, कड़ा, कंगा, केस, कछेरा, ते किरपान, ए गुरु जी ने खालसे नू जुदो अमरे शिकाया सी तो उनानू खालसा बनाया सी, सिखानू खालसा बनाता सी खालसा हुन्दा है खालस, जिसेच कोई मिलावट ना होवे बाणी, बाणे ते युद दी पान चाड़ी, देखे रजमा प्यार आज खालसे नू तो गुरुजी केंदे ने बाणी, बाणे ते युद दी पान चाड़ी, बाणी मतलब वोलना, ते बाणा मतलब पहरावा ता गुरुजी ने इनना दोन्ना उत्ते पान, युद दी पान मतलब उनानू सखत बनाया है क्योंकि सिखानू युद भी करना पेंदा सी, ते गुरुजी ने उनानू बीरता दी ट्रेनिंग दित्ती, बीरता दी सिखलाई दित्ती, ता जो ओहो युद भी कार सकन, देखे रजमा प्यार आजे खालसे नू, उनाने खालसे नू, रजमा प्यार दित्ता, ते नाल ही ब जुलम नाल टक्कर लएगा मलब माडे बन देना जड़ा दूज्यांते जुलम करदाउं देनाल टक्कर लवेगा मैं युद्ध विच उस्ता ही साथ दवांगा लालो दलित गरीब बांदा साथ देके जालम पूपानू हारपाल मात देना लालो पाई लालो दी तुसी कहानी सुनी होनी है दलित मतलब जिनन्नों छोटी जात दे मन्याजन्दा है ते गरीब बांदा साथ देके जालम पूपान पूप मतलब राजे जिम्मिदार जड़ां जुलम कर देने ओननू हारपाल हार पल मात मतलब हराणा उननु हराणन दा मैं सोच्या होया है कि मैं उसी बंदेदा साथ देना जेड़ा जुल्म करनवाले अनल टक कर लवेगा इकको बाट्टे वेच अम्रित तुसी छक्या रही जातना पात आज खाल से दी गुरुजी के अन्देने खाल से ने आज एकको बाट्टे वेच अम्रित शक्या है तो उसी कोई जात जहां पात नहीं रही एकको रूप सरूप अते तरम एकको संजी वालता दात आज खाल से दी सारे आंदा रूप भी कोजा हो गया, रूप भी कोजा हो गया, तरम भी को हो गया तेस तरह सुनाने सारे सिखानू सांजी वालता देख, बंदन वेच बंद जिता मुनकर जदो असूला तो पंथ होया, मैं नहीं साथ होना इस समझ लेना तरह नाली गुरुजी ने एक उनननू वार्निंग वी दे रिती है, कि जदो भी मैंनू पता लगया कि असूला तो पंथ मुनकर होया, असूला नू छड़े है, ता मैं तो अड़े साथ नहीं देना मेरी होन्द है सिदान्थ, दे साच अंदर लबना होव इना चो रमज लेना, मेरी होन्द सिदान्था विच्च है मेरे, उननना दे साच वेची है, तो जे तुसी मैननू लबना होवे ता मेरे सिदान्था विच्च ही मैननू लाब लिओ, किर्ती काम्मे ते ग्रैस्ती सदा वड़े इन्ना विच्छी करता करतार वासदा किर्थी हथी मेंत करनवाले कामे मजदूर ते ग्रैस्ती जड़े आपना कारपास चंगी तरह चलौंदेने ओही वड़ेने इन्ना विच्छी करता करतार इन्ना विच्छी रब वासदा है रब नू लबबन लिसानू किते हो जा तार योग हुन देने किर्फ करता रूप स्रिष्टी में भादे सुप्सक्षाय। पगती नाम दी विच्चो हुन मिलू शक्ती द्यव होंसला नवा किरपान मेरी गुरुजी कहने ने हुन तानू पगती विच्चो नवी शक्ती मिलेगी ते किरपान जड़ी मेरी ओ तानू नवा होंसला देवेगी गुरु जी ने तरम ते किर्पान दो ननू कठा करता लेखे तरम दे सब्वे में ला देने सारा कार परिवारते जान मेरी गुरु जी ने आप अपने सारा कुछ तरम दे लेखे ला देता तरम दे नाम समर्पित कार देता अपना सारा कार अपना परिवार ते अपनी जान तक सारे तर्मा दे चंगे जो तर्क लेके महल सिखी दासी उसा रहे है तग गुरु जी ने सिख तर्म दे असूल बनाओं समय सारे तर्मा दे चंगे चंगे असूल लेहान मीरी पीरी दे नवे विच रांग पारके अज मैं खालसा नवा उभा रहे है तवे चुनाने मीरी पीरी दे रांग भी परेने मीरी ते पीरी जडियां की तो तलवारां गुरु हर गोबिंजी ने तारं कीतियां सी जिनातों पावसी की तरम ते राजनिती समाजिक काम दोनों नाल नालने चोली पाया मैं खालसा पंथ थोड़ी इन्दी खालसा जी सांब संबाल करनी गुरुजी कहने ने मैं थोड़े चोली विच की पाया है खालसा पंथ पादेता है यंदे खालसा जी सांब संबाल करनी खालसे नोगने तुसी हुन इस दी सामसंबाल करनी है इन्दी सोच वीचे सजरे फुल तरने इन्दे बदन वीचे सची खुशबू परनी तुसी इस दी सोच वीचे सजरे ताजे फुल तरने मतलर इसनों होर चंगा बनौना है ते इन्द शरीर वेच बदन मतलब सरीर वेच सुच्ची खुश्बू परने हैं, सुच्चा काम कोई भी माड़ी जीज इन्द कोल नहीं लाकियों नहीं सुच्ची खुश्बू परने हैं नूँ होर वदिया तो वदिया बनोडा है, ते इस विलिच खाल से ने कोई भी काम करन तो गुरेज करता है, ता ए है साधी कविता गुरु उपदेश, इस विच कभी गुरु गोबिन सिंजी वलो उपदेश चेड़ा है, उस सिखानू दे रहे हैं, हुण आप इस कविता दा अभ्यास हाल करांगे, अभ्यास विच सबतो पहला है प्रशन उत्तर, तरमदी सांज रहम अते करमनाल है, जे ए सांज टुट जावे, ता नफरत दी आग सब कुझ साड़ दिन्दी है तीसरा प्रेशन है सो चुते की पारू नहीं होन देना चाहिदा इस दा उतर गुसा जा जोश सो चुते पारू नहीं होन देना चाहिदा गुसे विच मनुक आपनी अकल गवा बैठ दा है चौथा प्रेशन है आपनी किर्थ विचों की कड़ना चाहिदा है आपने किर्थ दी कमाई विच्चों जुरूरत मंदां दी सहायता ले दसवंध कड़ना चाहिदा है पजिमा प्रशन है किस दी राखी करनी चाहिदी है जाउतर गौं गरीब अते औरत दी राखी करनी चाहिदी है छेमा प्रशन है खाल सेदा रूप किस तरह शिंगार्या गया है जवतर गुरु गोबिन सिंग जी ने खंडे बाटे दी दातनाल विशेश पहचान देन लई पंच ककार विशेश पहरावा दे के चंगे करम करन अते जुलम दा अंत करन लई खाल सेदा रूप शिंगार्या है सत्वा प्रशन है शक्ती किस विचों मिल सकती है जवतर प्रमात्मा दीप पक्ती विचों शक्ती मिल सकती है अठ्वा प्रशन है मीरी पीरी तों की पाव है इस दा उत्तर है मीरी अते पीरी नाम दियां दो तलवारां सिख्छां दे छेवे गुरु शिरी गुरु हर्गोंबिन जी ने तारण कीतियां सी मीरी राजनितिक अते संसारक अगवाई दी परतीक है अते पीरी तार्मिक अते अध्यात्मक रहनुमाई दी परतीक है इस तरह गुरुजी ने तरम ते संसारिक कम्मानों एक दूजे दे पूरक मन्या है इस तो बास अड़े कोल है हेट लिखियां काव सत्रा पढ़के पुछे गए प्रशना दे उत्तर देो काव सत्रा हन गवंगरीब ते ओरत दी करो राखी जबर जूलम दे कदी नहीं राख पैना लालच विच आतियां वेचना न मुह मंंग के कदे न दाज लेना इस विच पहला प्रशन है किस दी राखी करनी चाहिदी है उत्तर है गौन गरीब अते औरत दी राखी करनी चाहिदी है दूसरा प्रशन है केडे रा नहीं पैना चाहिदा जबर अते जुलम दे रा नहीं पैना चाहिदा तीसरा प्रशन है लालच विच आके की नहीं करना चाहिदा इस दाउत्तर लालच विच आके तीयानू वेचना नहीं चाहिदा है पाव पैसे लेके तीदा व्या नहीं करना चाहिदा है चौथा प्रश्ण है मुहों की नहीं मंगना चाहिदा इस दाउत्तर मुहों दाज नहीं मंगना चाहिदा है इस्तवास अगला प्रश्ण है, हेट लिखे काव टोटे दी प्रसंग सेथ व्याख्या करो लाइना हान, उच्चा नीवा न कोईवी जगंदर इक रूँ नूर इलाही देने सब बंदे रबदे समझ के प्यार करना ना बोल बोलने किसे नूवी मंदे अगे जी व्याख्या लिख सकदे हाँ इनना सत्रा विच कवी लिखता है कि गुरु गोबिन सिंजी ने खाल से नूवी पेद पाव ना करना संदेश दिता है संसार विच कोई वी उच्चा जा नीवा नहीं है सारे इंसान उस पर मातमा दे नूर तों बने हान इसलिए साब नूराबदे बंदे समझ के प्यार करो किसे नूवी माड़ा ना बोलो इस तो बाद साड़े कुल हन आओ कुझ होर करिये जिस विच की है कि गुरुआं दे उपदेश आज भी सहाई हान इनना उपदेश ना समाज नू किमें से दिती जा सकती है तो उसी दसना है कि आज भी जड़े गुरुआं दे संदेश ने हो किस तरह इस समाज लेई चंगे हन चंगे-चंगे संदेश इस पार्थ विच भी बहुत सारे पड़े हन किर्थ करने किसे ना पेद पावना करना तो उसी ना सारे आं बारे इस विच लिख सकते हो मुगलान देश जुलमना टक कर लई जा सके तो उसी इस बारे होर जानकारी आपने वड़्यातों पता करके या आप लाब के किताबा में चो लिखनी है अगे है पार्थ विच उ सिख तर्नस बंदित पांच शब्दन चुनके उना नू वाक्का विच बनलो इस पार्थ विच सिख तर्नस मंदित बहुं सारे शब्दाईने जिमें की खालसा, बाणी, ककार, दसवंद, मीरी, पीरी, किरपान तर्थ उसी इस बारे शब्दाने वाक्के मना सकते हो उस बार अग्गे है विरोधी शब्द, जिस बिच पहला है तर्म, जिस बिरोधी शब्द होएगा अतर्म रहमदा, जुलम, नीवादा, उच्चा, मंदेदा, चंगे, वेचना, खरीदना, गरीब, अमीर, खुश्बोदा, बद्भू, ते सज्ज्रेदा, बेहे तिस पार्ट विच आखरी है जोडे बनाओ, जिस बिच दोने पासे तो हनू चार चार चीज़ां देते हैं याँ जिनान तुसी आपसे च मिलोना है ता पहला है खालसा, जो की मिलेगा सोला सुन नडीन में इस भी विसाक्थी मीरी पीरी, गुरु हर्गोबिन साहर जी, चिराग, बालन, ते दस्वंध, कमाईडा, दस्वं, हिस्सा तब बच्चों एसी तोहड़ा पाठ गुरु उपदेश मैंनू उमीद है तोहानू कविता भी समझ आगी है तो इसदा अभ्यास भी हालकरंच हों तोहानू कोई मुश्किल नहीं आवेगी तोहड़ा अगरा पाठ लाएके मैं रमन दीप को बहुत जल्दी हाजिर हो वांगी उधर तक इस वीडियो नू लाइक ते शेर जरूर करें तोहानू हो भी दोस्ता में तो लाब में सकी पंजाबी स्कूल चैनल नो सब्सक्राइब करो हुन देव इजाजत तान्नवाद